बनाने का तरीका बताऊँगा और ये देखिए परांठे, देखिए कितने खस्ता से परांठे आपके बन के तैयार होंगे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने 500 ग्राम गेहूँ का आटा लिया है और दो बड़े चम्मच इसमें बेसन ऐड करेंगे। अगर आपके यहाँ बेसन ना हो आप स्किप कर सकते हैं इसको। आधा चम्मच आप इसमें नमक ऐड कीजिए, थोड़ी सी आप इसमें चीनी डालना चाहें चीनी भी डाल सकते हैं। सारे इंग्रेडिएंट्स को आपने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब नमक क्यों डालते हैं? नमक डालने से परांठे बाहर से खाने में फीके नहीं लगते हैं। दो बड़े चम्मच आप इसमें घी ऐड कर दीजिए। देसी घी का मैंने यूज़ किया, आप बटर डालना चाहें बटर भी डाल सकते हैं। इससे जो परांठे हैं अच्छे खस्ता बनते हैं खाने में और अच्छा टेस्ट भी आता है परांठों में। तो घी को अच्छी तरह से आपने पहले ना आटे के साथ इस तरह से मिक्स कर लेना है। ये देखिए अच्छे से मैंने आटे को मिक्स कर लिया घी के साथ में। अब इसके बाद आपने इसमें पानी ऐड करना है। तो जब भी आप डो लगाते हैं पानी आप थोड़ा थोड़ा करके ऐड करें और परांठों का जो डो लगाते हैं वो सॉफ्ट डो लगाना होता है, ज़्यादा टाइट डो नहीं लगाना है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटे को इकट्ठा कर लिया है। अब आपने इसको ना कम से कम दो से तीन मिनट तक गूंद लेना है। हल्का हल्का सा पानी स्प्रिंकल कीजिए साइड में और इस तरह से थोड़ा सा जोर लगा के आटे को गूंद लीजिए। आटे को थोड़ी देर गूंद लेंगे तो हमारा जो डो है परांठे बनाने के लिए जल्दी तैयार हो जाता है। ये देखिए यहाँ पे सॉफ्ट डो लगा के तैयार कर लिया है। ऊपर से हल्का सा इसके ऊपर ना ऑयल या बटर लगा देते हैं ताकि डो हमारा सूखे ना। इसके बाद आपने इसको किसी गीले कपड़े से कवर कर देना है। आधे घंटे का रेस्ट दीजिए, तब तक मसाला बना लेते हैं। तीन यहाँ पे मैंने उबले हुए आलू लिए हैं। जो आलू हैं इनको आपने कद्दूकस करना है, मैश नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि केवल आलू गीले होते हैं तो मिक्सचर ज़्यादा ही गीला हो जाता है। ये देखिए आलू को मैंने यहाँ पे कद्दूकस कर लिया है और 150 ग्राम यहाँ पे मैंने पनीर लिया है। पनीर के अंदर ज़्यादा मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। अगर मॉइस्चर हो इसको आप किसी पेपर से थोड़ा सा प्रेस कीजिए, इसके अंदर जितना पानी होता है पूरी तरह से निकल जाता है। इसके बाद आपने पनीर को भी कद्दूकस कर लेना है। ये देखिए इस तरह से आधा चम्मच आपने इसमें नमक ऐड करना है। थोड़ा सा आप इसमें गरम मसाला पाउडर स्प्रिंकल कर दीजिए और एक छोटा चम्मच आपने इसमें अजवाइन ऐड करनी है। अब जो मसाला यूज़ करते हैं हम लोग वो भी बताता हूँ। आपने एक पैन लेना है, उसमें एक छोटा चम्मच धनिया ऐड कीजिए, साबुत धनिया। एक छोटा चम्मच आपने इसमें साबुत जीरा ऐड करना है और तीन से चार आप इसमें साबुत मिर्च ऐड कीजिए। ये जो मिर्च है मैंने तीखे वाली मिर्च यूज़ की है। अगर आप स्पाइसी कम खाते हैं तो दो ही मिर्च आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। इन मसालों को आपने मीडियम टू हाई फ्लेम में हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेना है। जब तक इनका कलर चेंज ना हो तब तक आप इनको थोड़ा सा भून लीजिए। देखिए इस तरह से अब इनको थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए। ठंडा होने के बाद आप इनको कूट के डाल सकते हैं या फिर आप इनको ना मिक्सी ग्राइंडर जार में दरदरा सा पीस के डाल दीजिए। देखिए इस तरह से आपने इनका दरदरा सा पाउडर बना लेना है और इस मसाले का आप यूज़ कीजिए परांठों की स्टफिंग में। ज़्यादा क्वांटिटी में भी आप मसाला बना सकते हैं, इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें हरा धनिया डाला है बारीक कटा हुआ, और प्याज ऐड करना चाहें प्याज भी डाल सकते हैं। तो एक मैंने मीडियम साइज़ का प्याज लिया था, उसको बारीक काट के ऐड कर दिया है। थोड़ा सा बारीक कटा अदरक ऐड करेंगे, अदरक से भी अच्छा टेस्ट आता है। तीखा करने के लिए मैंने हरी मिर्च भी इसमें ऐड की है और खट्टा करने के लिए थोड़ा सा आमचूर पाउडर ऐड किया है। अगर आपके पास आमचूर पाउडर ना हो आप चाट मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं।
सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, बस मैश नहीं करना है आपने। देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से आपने इसको मिक्स करना है। अगर आप इसको ज़्यादा मैश करेंगे आपका मिक्सचर ज़्यादा ही गीला हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए 20 मिनट हो चुके हैं आटा गूंथते हुए और हमारा जो डो है अच्छी तरह से सेट हो चुका है, अच्छे से सॉफ्ट भी हो चुका है। अब इसके बाद आपने इसके पेड़े बनाने हैं। तो आप अगर 10-12 परांठे बना रहे हो तो 5-6 पेड़े पहले ही बना के रख लीजिए। उससे क्या होता है, हमारा जो पेड़ा ना जल्दी से सॉफ्ट हो जाता है और परांठे भी अच्छे बनते हैं। तो टेबल पे मैंने पहले सूखा आटा डस्ट किया था, उसके बाद देखिए बड़ा सा रोल बना लिया है और इस तरह से आप इसके ना एक साइज के पेड़े बना लीजिए। परांठे का जो पेड़ा है थोड़ा सा बड़े साइज में रहता है रोटी के पेड़े से। और इस तरह से आपने सारे पेड़ों को राउंड कर लेना है। राउंड करने के बाद इस तरह से जोर से प्रेस कर दीजिए। पेड़ा घुमाने के बाद आपने उसको ना दो मिनट का रेस्ट देना है। उसके बाद वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाता है और उसके बाद आपने पेड़े की जो साइड होती है ना उसको पतला करना है। सेंटर से जो पेड़ा थोड़ा सा मोटा रहना चाहिए या फिर हाथों के ऊपर इस तरह से घुमा लीजिए। सेंटर से पेड़ा थोड़ा सा मोटा रहेगा, जब हम इसको बेलते हैं वो फटता नहीं है। इसके बाद आपने इसमें स्टफिंग करनी है, तो इस तरह से सेंटर में इसमें स्टफिंग रखिए और ये देखिए साइडों को इस तरह से आपने ना बंद कर लेना है। बंद करते करते इसको ना ऊपर को थोड़ा थोड़ा खींचते जाइए और इस तरह से आपने ऊपर जो एक्स्ट्रा आटा बच जाएगा उसको तोड़ देना है और फिर से आप इसको हाथों के ऊपर घुमा लीजिए। इस तरह से आप स्टफिंग करेंगे, आपके परांठे ना हर परांठा फूलेगा जितने भी आप परांठे बनाएंगे। और हाथों पे घुमाने के बाद दोबारा से टेबल के ऊपर हल्की सी सूखे आटे की डस्टिंग कीजिए और इस पेड़े को ना इस आटे के ऊपर थोड़ा सा आपने प्रेस कर लेना है। इससे क्या होता है, जो मसाला है पूरे परांठे के चारों कोनों में फैल जाता है। ये देखिए इनको भी ना दो मिनट का रेस्ट दीजिए, तब तक रायता बना लेते हैं जिसके साथ हम इनको सर्व करेंगे। 200 ग्राम मैंने दही ली है, इसमें आपने नमक ऐड करना है, तो थोड़ा सा आप इसमें नमक ऐड कीजिए। आधा चम्मच आपने इसमें भुना और जीरा पाउडर ऐड करना है और थोड़ी सी आप इसमें कुटी हुई काली मिर्च ऐड कर दीजिए। आजकल बरसात है, इससे काली मिर्च से ना गले में इन्फेक्शन वगैरह नहीं होता है। और इसके साथ में थोड़ा सा आपने हरा धनिया ऐड करना है। थोड़ी सी आप तीखा करने के लिए हरी मिर्च डाल सकते हैं, बच्चों के लिए बना रहे हैं हरी मिर्च आप यहाँ पे स्किप कर दीजिए। और दही ज़्यादा ही थिक हो थोड़ा सा आप इसमें पानी ऐड कर लीजिए, अगर दही पतली हो तो पानी आपने नहीं डालना है। और बिस्किट की सहायता से आपने अच्छी तरह से सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेना है। तो ये हमारा जीरा रायता तैयार हो चुका है। इसके साथ आप इन परांठों को सर्व कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमारे पेड़े देखिए सॉफ्ट हो चुके हैं। दो मिनट का मैंने इनको रेस्ट दिया था। अब इसके बाद आपने पेड़ों के बाहर से थोड़ा सा सूखा आटा लगाना है। ये देखिए इस तरह से। इससे क्या होगा, एक तो परांठे हमारे बेलन और टेबल से नहीं चिपकेंगे, दूसरा परांठा फटता भी नहीं है। और क्या देखिए परांठे को थोड़ा सा हाथ से ही बड़ा कर लीजिए और बेलन की सहायता से इस तरह से आपने परांठे को बेल लेना है। तो सूखा आटा लगाने से देखिए परांठा अपने आप ही घूम रहा है, इसको घुमाने की जरूरत भी नहीं होती है। अब परांठे को आपने बेलने के बाद हाथों के ऊपर घुमा लेना है ताकि जो सूखा आटा बाहर से लगाया था पूरी तरह से निकल जाए। और तवे को गर्म कर लीजिए, तवे के ऊपर आपने परांठा डाल देना है और इसके बाद एक साइड से जैसे परांठा हल्का सा गर्म हो जाएगा, कलर आ जाएगा, फिर आप इसको पलटी कर दीजिए। अब हम परांठों को सेकने में भी गलती करते हैं, तो के देखिए दो से तीन बार परांठे को ना आपने पलटी करना है। गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में आपने परांठे को सेकना है, तभी परांठा अच्छा खस्ता और क्रिस्पी बनेगा।
और ये देखिए, अगर आपने सॉफ्ट परांठे बनाने हो तो आप गैस की फ्लेम ना मीडियम टू हाई रखिए। तो एक साइड में मैंने घी लगा दिया है, इसको फिर पलटी करेंगे और जैसे आप इसको पलटी करेंगे घी लगाने के बाद परांठा ना अपने आप ही फूल जाएगा। और इसके बाद आपने परांठे की दूसरी साइड भी घी लगा देना है और अच्छा कलर आने तक आपने परांठे को अच्छी तरह से सेक लेना है। तो इस तरह से आप परांठे बना के देखिए, अच्छा टेस्ट आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर।